आज मैंने बनाई है बत्थू की भाजी, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, बहुत ही जल्दी बन करके रेडी हो जाती है। टेस्ट में तो एकदम गज़ब की होती है। आपने बत्थू की भाजी ट्राई की है या नहीं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर जो नहीं ट्राई की है तो मेरे बताए तरीके से आप बत्थू की भाजी ज़रूर बनाइएगा। एक बार बनाएंगे तो बार बार खाना चाहेंगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है और कोई ज़्यादा तामझाम नहीं है, एकदम परफेक्ट तरीके से मैंने बनाना बताया है। एकदम कम इंग्रेडिएंट्स के साथ मैंने इसको बना करके रेडी किया है। बत्थू को मैंने अच्छी तरीके से बीन लिया था। उसके बाद मैं इसको छः सात पानी से धुल लूँगी, क्योंकि बत्थू में मिट्टी बहुत ज़्यादा होती है, थोड़ी सी भी मिट्टी रह जाती है तो टेस्ट ख़राब हो जाता है। मैंने बत्थू को बारीक बारीक कट कर लिया है क्योंकि मैं इसकी भाजी बनाने वाली हूँ। साथ ही मैंने कुछ लहसुन की कलियों को छील के बारीक कट कर लिया है, दो सूखी मिर्च को तोड़ करके रेडी कर लिया है। साथ ही मैं डालने वाली हूँ हींग। हींग इसमें टेस्ट बहुत अच्छा देती है। गैस मैंने चढ़ा दी है, कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है, डाल दिया है ऑयल। जो भी आप कुकिंग ऑयल इस्तेमाल करते हो वो आप डाल सकते हैं। साथ ही तेल जब बहुत अच्छी तरीके से गर्म हो गया तब मैंने इसमें सूखी लाल मिर्च डाल दी है और इसके बीज जो बच गए थे वो भी मैंने डाल दिया है। जब लाल मिर्च अच्छी तरीके से ब्राउन हो जाएगी तब मैं इसमें लहसुन की कलियां डाल दूंगी। लहसुन की कलियां बहुत ही जल्दी फ्राई होना स्टार्ट हो जाती, क्योंकि लहसुन में पानी नहीं होता है, इसलिए लहसुन बहुत ही जल्दी ब्राउन होना स्टार्ट हो जाता है। तो लहसुन ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है। इसी स्टेज पे मैं डाल दूंगी हींग, क्योंकि हींग डालते ही हमें साग डालना होता है, वरना हींग की खुशबू उड़ जाती है, इसलिए मैंने बत्थू को डाल दिया है। अब अच्छी तरीके से चला देंगे ताकि जो भी मिर्च का टेस्ट है वो पूरी उसमें मिक्स हो जाए। भाजी वगैरह या साग वगैरह जो भी होते हैं इनको बहुत अच्छी तरीके से चलाना चाहिए, वरना ये बहुत ही जल्दी पक कर के रेडी हो जाते हैं और नमक मसाला पूरे में नहीं पहुंचता है। इसलिए बहुत अच्छी तरीके से इनको चलाना चाहिए कि जो भी आपने फ़ोरन डाला हुआ है उसका टेस्ट पूरे साग या पूरी भाजी में आ जाए। तो मैंने भाजी को चला देना है। भाजी ने पानी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है, देख सकते हैं आप इसमें कितना सारा पानी छूटना स्टार्ट हो गया है। इसी स्टेज पे मैं नमक डाल दूंगी। मैं थोड़ा साथ में ही नमक डाल देती हूँ क्योंकि भाजी वगैरह पक जाती है तब नमक डालो तो पूरे में नमक नहीं पहुँचता है और मुझे वैसा टेस्ट अच्छा भी नहीं लगता कि कहीं पे नमक है कहीं पे नहीं है, इसलिए मैं थोड़ा सा ही जैसे नम होना स्टार्ट होती है मैं नमक डाल देती हूँ। और नमक डालने के बाद आप देखना इसमें एकदम से इतना ज़्यादा पानी छूटता है और बहुत ही अच्छी तरीके से पक जाता है, पूरे में नमक भी पहुँच जाता है। देख सकते हैं आप पानी कितना ज़्यादा छूटा हुआ है। मैं इसको थोड़ी देर ढक दूंगी, गैस की फ्लेम स्लो कर दूंगी क्योंकि हाई फ्लेम पे अगर साग वगैरह बनाया जाए तो बहुत ही जल्दी जल जाता है। साग को मैंने चेक किया, थोड़ा सा अभी पकना बाकी है, साग में पानी है, क्योंकि साग या भाजी जो भी होती है इसमें जब तक पानी पूरी तरीके से जल ना जाए तब तक भाजी खाने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। मुझे तो एकदम ड्राई वाली भाजी खाना पसंद है।
आप देख सकते हैं मैंने भाजी को अच्छी तरीके से पका लिया है, पूरा पानी सूख गया है और भाजी को अच्छी तरीके से भून लेना है, क्योंकि इस स्टेज पर भाजी एकदम टेस्टी हो जाती है। जैसे ही पानी थोड़ा सा जले और आप उसको भूने नहीं तो टेस्ट अच्छा नहीं आ पाता है, इसलिए भाजी वगैरह को अच्छी तरीके से चला चला कर भूनना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गैस की फ्लेम स्लो ही रखें क्योंकि बहुत ही जल्दी जलना स्टार्ट हो जाती है। तो भाजी बन करके रेडी हो चुकी है। मुझे बत्थू की भाजी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। आप इसको रोटी, चावल या पराठे के साथ भी सर्व कर सकते हैं।
बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, बहुत ही जल्दी बन कर के रेडी हो जाती है। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.